नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल golden future में। दोस्तों, इस इस वीडियो में हम 32 महत्वपूर्ण जो current affairs के प्रश्न हैं उसको इसमें हमने समाहित किया हुआ है। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एक या दो प्रश्न आपको किसी न किसी परीक्षा में अवश्य मिलेंगे, खासकर UPPCS pre2018 और UPSSSC की जो युवा कल्याण अधिकारी वाली जो परीक्षा होने वाली है 16 सितंबर को, उसमें vdo की जो परीक्षा होने वाली है उसमें, और जो railway की परीक्षा होने वाली है उसमें। तो ये current affairs के जो महत्वपूर्ण प्रश्न को हमने इसमें सम, आ, समाहित किया हुआ है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा दोस्तों, और पसंद आएगा तो इसको एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, कि ऐसे ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर और बाकी अदर जो सिलेबस हैं उससे संबंधित जितनी भी जानकारी है आपको आसानी से मिल सके। चलिए दोस्तों, इसमें शुरू करते हैं। तो इसमें पहला प्रश्न है कि विश्व ट्रैक इवेंट में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट बनी, तो ये हिमा दास बनी है दोस्तों। हिमा दास जी ने पहली बार भारतीय एथलीट बनी है, ट्रैक इवेंट में जीते। इनका जो नाम जो है, और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी इनको बधाई दी थी अपने भाषण के माध्यम से। दूसरा प्रश्न है दोस्तों कि किस देश की सरकार ने हाल ही में ड्रग्स संबंधित अपराधों हेतु मृत्यु दंड को मंजूरी दी है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। श्रीलंका ने ये ऐसा कार्रवाई की है कि ड्रग संबंधी अपराध जितने भी होंगे उसमें मृत्यु दंड को मंजूरी दी गई है, ऐसा पहला देश बन गया है दोस्तों। अगला प्रश्न है, अगला और तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि इसमें किस टेलीकॉम कंपनी ने हाल ही में भारत की पहली इंटरनेट टेलीफोनी सेवा प्रारंभ की है? तो दोस्तों ये बीएसएनएल भारत संचार निगम लिमिटेड जो है, इसने जो भारत सरकार की कंपनी है, टेलीफोनी कंपनी, टेलीकॉम कंपनी है, उसने पहली इंटरनेट टेलीफोनी सेवा प्रारंभ की है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। चौथा प्रश्न है दोस्तों, विश्व बैंक जारी रिपोर्ट, जो वर्ल्ड बैंक ने अभी हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है, भारत विश्व की कौन सी अर्थव्यवस्था वाला देश बना है? दोस्तों अभी हाल ही में भारत जो है फ्रांस को पीछे छोड़कर छठा सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन चुका है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो किसको पीछे छोड़ा है? फ्रांस को पीछे छोड़ा है। किस नंबर पे पहुंचा है? छठे नंबर पे पहुंचा है। अगला प्रश्न दोस्तों पांचवा कि हाल ही में भारत यूरोपियन पुनर्निर्माण व विकास बैंक EBRD, जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं European reconstruction bank, development reconstruction bank, इसका फुल फॉर्म है। तो कौन सा ये शेयर धारक बना है, कौन से नंबर का? तो उनहत्तरवां शेयर धारक ये बना है भारत EBRD का। छठा प्रश्न दोस्तों, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा दिया है? तो गुजरात राज्य ने यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा दिया है।
<clears throat> अगला प्रश्न दोस्तों सातवां, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स सूची यानी कि जो वैश्विक नवाचार सूचकांक है उसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें दोस्तों भारत को 57 यानी संतावन संतानवा स्थान मिला है। कुल 130 देश इसमें शामिल किए गए थे और प्रथम स्थान जो है स्विट्जरलैंड को मिला है। और इसे कौन सी संस्था जारी करती है दोस्तों? तो ये डब्ल्यू I P O वीपो संस्था है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ये संस्था है, बौद्धिक संपदा है, बौद्धिक संपदा संगठन करके इसका फुल फॉर्म है हिंदी का। तो उसने ये ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी की है, इसमें भारत का 57 पोजीशन है। अगला प्रश्न दोस्तों कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो पहला प्रश्न हो जाएगा 11 जुलाई को मनाया जाता है। और इसकी थीम क्या थी? पिछले वर्ष जो 2017 का जो UPPCS pre 2017 की परीक्षा होती है तो उसमें विश्व जनसंख्या दिवस की थीम पूछी गई थी। तो इस बार भी चांसेस है कि पूछ सकता है। तो इस बार की थीम रखी गई है परिवार नियोजन एक मानवाधिकार। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न नौवां कि किस कंपनी ने यूपी में सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री आरंभ की है? तो सैमसंग ने अभी हाल ही में यूपी के नोएडा में सबसे बड़ी फैक्ट्री लगाने का, देश की सबसे बड़ी फैक्ट्री लगाने का प्रस्ताव पारित किया गया है, हस्ताक्षर हुआ है एमओयू पर। दसवां प्रश्न दोस्तों, हाल ही में कौन जिम्नास्टिक विश्व जिम्नास्टिक विश्व ने स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है? तो दीपा करमार करमारकर जो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं। ग्यारहवां प्रश्न दोस्तों कि हाल ही में एनजीटी के, थोड़ा सा कट गया है, एनजीटी के राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण जो होता है उसके अध्यक्ष बनाए गए हैं। तो ये दोस्तों आदर्श गोयल जी को बनाया गया है। ये आदर्श गोयल जी हैं, आदर्श गोयल जी को जो है बनाया गया है एनजीटी का अध्यक्ष। इसके पहले स्वतंत्र कुमार जी थे। और एनजीटी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो एनजीटी की स्थापना 2010 में हुई थी। ठीक है, इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों तेरहवां प्रश्न है कि सरकारी स्कूलों में खुशी पाठ्यक्रम यानी कि हैप्पीनेस सिलेबस जारी करने वाला कौन सा राज्य है, लॉन्च करने वाला? तो दिल्ली है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। चौदहवां प्रश्न, किस राज्य सरकार ने हाल ही में स्कूली बच्चों हेतु अन्नपूर्णा दुग्ध योजना प्रारंभ की है? तो अन्नपूर्णा दुग्ध योजना प्रारंभ करने वाला राज्य जो है राजस्थान है। वसुंधरा राजे जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों। और यहाँ के राज्यपाल कौन है, राज्यपाल जी कौन है, आप उसको कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न दोस्तों पंद्रहवां के एनपीए, जो एनपीए की समस्या से निपटने हेतु हाल ही में किस योजना की घोषणा की गई है? तो ये सशक्त योजना की घोषणा की गई है। एनपीए से कई बैंक जो है घाटे में चल रहे हैं, खासकर पंजाब नेशनल बैंक जो है और ज़्यादा घाटे में चला गया है, जबकि बारह हज़ार करोड़ रुपए जो नीरव मोदी जी लेकर चले गए हैं, आ, तो उसमें जो है इनको एनपीए की समस्या से निपटने के लिए भारत सरकार की तरफ से सशक्त योजना एक लॉन्च की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों सोलहवां की हाल ही में कौन आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाला पांचवें भारतीय बने हैं? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले राहुल द्रविड़ जो है पांचवें भारतीय बन गए हैं। अगला प्रश्न है सत्रहवां के हाल ही में मुंबई के विक्टोरियन गोथिक एवं आर्ट डेको इंसेम्बल्स को यूनेस्को की विश्व धरोहर संपदा में की सूची में अंकित किया गया। यह भारत का कौन सा धरोहर स्थल है? तो यह भारत का सैंतीसवां धरोहर स्थल है। अब जो है भारत में कुछ सैंतीस धरोहर स्थल हो गए हैं। इसकी जो सांस्कृतिक रूप में उनतीस धरोहर स्थल शामिल है, प्राकृतिक में सात शामिल है, मिश्रित में एक शामिल है। कुल मिलाकर मिश्रित में कंचनजंगा जो है उसको प्राकृतिक और सांस्कृतिक दोनों में रखा गया है, तो ये मिश्रित में एक है। टोटल सैंतीस धरोहर स्थल यूनेस्को की सूची में शामिल किए हैं। अब ये बताइएगा दोस्तों क्वेश्चन की बयालीसवीं बैठक जो यूनेस्को की कहाँ हुई थी? पिछली बार जो इकतालीसवीं बैठक ये पोलैंड के क्राकोव में हुई थी, बयालीसवीं बैठक कहाँ हुई थी यूनेस्को की, ये आप हमें बताइएगा।
अगला प्रश्न दोस्तों, अठारहवां, हाल ही में खोए हुए बच्चों को, बच्चों का पता लगाने के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है जिसका नाम है, तो दोस्तों उस मोबाइल ऐप का नाम है ये री यूनाइट। उस मोबाइल ऐप का नाम है री यूनाइट। अगला प्रश्न दोस्तों, उन, उन्नीसवां कि उनतीस जून 2018 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 29 जून 2018 को जो है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, बीसवां प्रश्न, किस देश ने हाल ही में पोलियो प्रकोप के कारण आपातकाल घोषित किया गया है? तो पोलियो प्रकोप। अगला प्रश्न दोस्तों कि किस देश ने हाल ही में पोलियो प्रकोप के कारण आपातकाल घोषित किया है? तो पापुआ न्यू गिनी जो है में पोलियो के कारण आपातकाल घोषित किया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों कि हाल ही में भारत के पहले और दुनिया के दूसरे सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं, तो आर प्रज्ञानानंदा को जो है ये भारत के पहले हैं और दुनिया के दूसरे सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, बाईसवां प्रश्न, सूर्य शक्ति योजना किस राज्य में प्रारंभ की है? तो सूर्य शक्ति योजना गुजरात ने प्रारंभ की है। अगला प्रश्न दोस्तों, तैयब एर्दोगन ये राष्ट्रपति चुने गए हैं, कहाँ के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तुर्की के राष्ट्रपति चुने गए हैं और ये दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए। तुर्की की राजधानी होती है दोस्तों अंकारा। अगला प्रश्न है चौबीसवां कि रेल मंत्रालय ने हाल ही में यात्रियों की शिकायतों के निवारण हेतु एक ऐप लॉन्च किया, तो उस ऐप का नाम क्या है? रेल मदद ऐप है दोस्तों। ये किससे संबंधित है? यात्रियों के शिकायतों के निवारण हेतु। तो दोनों तरीके से प्रश्न इसमें पूछे जा सकते हैं। पच्चीसवां प्रश्न दोस्तों, ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? तो मॉरिशस करेगा ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगला प्रश्न दोस्तों छब्बीसवां, किस देश ने हाल ही में महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस जारी करना शुरू कर दिया है? तो सऊदी अरब जो है अभी हाल ही में उसने यहाँ पे अपने यहाँ एक प्रावधान किया है कि महिलाएँ, महिलाएँ भी जो है।
अगला प्रश्न दोस्तों, हाल ही में किस स्थान पर भारत के पहले राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय को मंजूरी मिली? तो दोस्तों, जो राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय को जो भारत सरकार की तरफ मंजूरी मिली है वो मणिपुर की राजधानी इम्फाल में मिली हुई है। अट्ठाईसवां प्रश्न दोस्तों कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस देश में रुपे कार्ड, भीम ऐप और एसबीआई ऐप लॉन्च किया है? तो ये अभी आ, मोदी जी जो हैं दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के विदेशी दौरों पर गए थे, जिसमें वो सबसे पहले इंडोनेशिया गए, उसके बाद मलेशिया गए, उसके बाद लास्ट में अपने विदेशी दौरे में सिंगापुर राष्ट्र में गए थे। सिंगापुर में रुपे कार्ड, भीम ऐप और एसबीआई ऐप को लॉन्च किया था दोस्तों। इसके बाद उनतीसवां प्रश्न है कि संतो कबा मानवतावादी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये दोस्तों ये भारतवंशी कैलाश सत्यार्थी और किरण कुमार दोनों जिन्हों दोनों लोग को प्रदान किया गया है। तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में भारत के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? यहाँ पे उप है, किसे नियुक्त किया गया था? पंकज सरन जी को जो है उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए कौन है दोस्तों? तो इसमें अजीत डोभाल जी भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। इकतीसवां प्रश्न दोस्तों, आरबीआई के प्रथम सीएफओ बनाया गया है। आरबीआई का प्रथम सीएफओ यानी मुख्य वित्तीय अधिकारी, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किसे बनाया गया है? ये पहला पद सृजित किया गया है, तो सुधा बालकृष्णन जी को बनाया गया है। आज का इस वीडियो का अंतिम प्रश्न दोस्तों की बत्तीसवां प्रश्न, पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? अब ये था हो जाएगा तो नासिर उल मुल्क को जो है पाकिस्तान का कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। जबकि वर्तमान में इस समय इमरान खान जो है चौदह अगस्त को दो हज़ार अठारह को ये शपथ लेने वाले हैं, पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री होंगे। तो ये रहा बत्तीस महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।